क्रमचारी पेंसन की बिरोध में एक पितिसन सुप्रीम कोट में फिर दायर प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री सांसद बिधायक पार्षत सर्पन सभी के पेंसन हो बंद अब बिधायकों सांसदों की खेर नहीं सुप्रीम कोट में एक जन ही तियाची का दायर हुई है इसे आप से प्रतिक को भी आगे भेशने के लिए कहे तीन दिनों में पूरे भारत में यह संदेश होना चाहिए भारत में हर नागरी को आवाज उठानी चाहिए 2018 का सुधार अधिनियम सांसदों को पेंसन नहीं मिलने चाहिए क्योंकि राजनीती कोई नौकरी या रुजगार नहीं बलकि एक निह सुल्क सेवा है राजनीती लोग प्रतिनिधी तो अधिनियम के तहट एक चुनाव है इसकी पुनर निर्मान कर कोई सेवानि बृति नहीं है लेकिन उन्हें फिर से उसे इस्थिती में फिर से चुना जा सकता है बरतमान में उन्हें पेंसन मिलती है सेवा के 5 साल होने पर इसमें एक और बरी गरबरी यह है कि अगर कोई व्यक्ति पहले पार्षद रहा हो फिर विधायक बन जाए और फिर सांसद बन जाए तो उसे एक नहीं बलकि 3-3 पेंसने मिलती है यह देश के नागरीकों के सांथ बह माने ढंक से अपने वेतन वा भत्ते बढ़ा देते हैं और फिर उस समय सभी दलों के सूर एक हो जाते हैं इसके उल्टा जो ब्यक्ति अपने जीवन काल में तीस या चालिस वर्सों तक सास्किये सेवा कर शेवनिब्रीत होता है उसकी पेंसन बंद कर दिया जाता है सांसदों क चुट रासन बिजली पानी फोन बिल जैसी सभी रियायत समाप्त होनी चाहिए वे नकिवल ऐसी बहुत सी रियायते प्राप्त करते हैं बलकि वे नियमित रूप से इसे बढ़ाते भी रहे हैं अपराधी नेताओं को चुनाव लड़ने से रोका जाए संदिग्न ब्यक्ति संपतियों से वसुल की जानी चाहिए सांसदों को भी समाने भारतिय लोगों पर लागु सभी कानुनों का समान रुप से पालन करना चाहिए नागरीकों द्वारा एलपीजी गैस सबसीडी का कोई समर्पन नहीं जब तक सांसदों और विधायकों को उपलब्द सबसीडी स संसद कैंटीन में सबसीडी वाले भोजन सहित अने रियायते वापस नहीं ले ली जाती संसद में सिवा करना एक सम्मान है लूट पार्ट के लिए एक आकर्शक करियर नहीं फ्री रेल और हवाई जहाज की यात्रा सुबधा बंद हो आम आदमी क्यों उठा इनकी मौज मस् यदि प्रतेक व्यक्ति कम से कम 20 लोगों से संपर करता है तो पूरे भारत में अधिकान स्लोगों तक यह संदेश प्राप्त करने में किवल 3 दिन लगेंगे क्या आपको नहीं लगता कि यह मुद्दा उठाने का सही समय है यदि आप उप्योगत से संपर करता है